नामस्ते केंचो वेल्कम बैक तो माई चैनल मैं अगांचा सिंग आज हम बात करेंगे इग्नोर जब कोई हमें इग्नोर करता है तो हमें क्या करना चुछ तो वीडियो स्टार्ट करते हैं जब हमें कोई इग्नोर करता है तो मतलब अगर कोई इमोस्नली किसी से अटैच होता है और सामने वाला बतना हमें इग्नोर करने लगता है तो हमें बहुत बहुत बुरा फील होता है कि वो ऐसा क्यू कर रहा है अभी कल तक तो सब सही था अभी आफिमाटिक एसा क्या होगे त जो भी ignore करता वो एक बैय नहीं करता है। उसके दिमाग में छीज चलती रहती है बहुत दHIंसे या तो कुछ होता रहता है। तो या फिर भी आपको इसको बात हर्ट कर रए होती है। जो बाती आप बाद गिसे कर रहे होती है। इसके वज़े से भी सामने वाला आपको इगनोर करता है और हमें पता ही नहीं होता है कि सामने वाला क्यों गनोर कर रहे हैं और हम्हें बहुत थेंचन हो जाती है कि ऐसकतर फोन करते हैं i2 शीड महीत करते हैं एक बार कॉल आ जाये फोन भजार पार जाते हैं सबसे पहली बात आप खुद सोचो कि आपने कुछ ऐसा तो नहीं कर रहा है ना कि सामने वाली को वह चीद बहुत हाइड कर गई है इसलिए वो आपसे बात नहीं कर रहा है अच्छे तो सोचो अगर ऐसा कुछ नहीं है तो नॉर्मली एक ही काम करो उससे फेस टू फेस बैठके या मिलके आप उकॉल करके जैसे भी कि असुआ करो कि भाई क्या प्रॉब्लम है क्यों तो मुझे में शिच्छे कर रहे हो क्या långती परसंद पर इते तो उससे बात करने से खत्म हो जाती है आप डाइरेक्ट बात करेंगे तो वो खुद बताएगी या बताएगा कि तुम्हारी ये चीज मुझे अच्छी नहीं लगते मुझे ये चीज तुम्हारी पसंद नहीं है समझ दो वोई भी बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम हो अगर हम सामने वाले से बात करते है और अगर आप आपको पॉसिबल हो सके तुम मिल के बात को उसको सर्फ यही बोली कि एक बारी मुझे से मिल लो तुम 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 उससे मिल लो वो पक्का अगर आपको कर रलेशन रहा है तो वो आएगा या आएगी डेफिनेटल कोई भी कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम होती है बाट के बाद करने से सौल गो जाती है एटी पॉसंट जो भी है आपको वो इग्णोर कर रहा है क्यों इग्णोर कर रहा है यह सब अपने अंदर घुट घुट के जीने से कुछ नहीं होगा वो क्यों लो के बात करें वह जाधा बेडर होगा यह सोच आपको थी यह को ऊच्छे नहीं कर रही है समझ रहे हो हैं वह दूब करते हैं कि यही कहना जाती हो कि कोई भी आपको इनुप हर एक तो किसी भी सिटुएशन का तुरंट यह नहीं माल लेना चीनिका को तो मुझे इग्णोर कर रही है, छोड़ो, मैं भी उसको इग्णोर करूंगा, भाई, रिलेशन्चिप बहुत महनत से बनती है, और उसको आप इतने दिन तक इतने अच्छे से चला के ले आये हो, उसका ये मतलब नहीं है, कि थोड़ी सी इगो के लिए, आप उस बंदी को छ करते हैं, कुछ ऐसा रीजन हो जाता है, कि कोई बात उनको बहुत लग गई होती है, कि वो आपसे बात नहीं करते हैं, किसी भी बात का एक ही सल्यूशन है, आप बैटके उनसे बात करें, सामने कि क्या रीजन है, मेरी वज़र से कुछ हुआ है, मेरी कोई बात उनको बुरी लगी है तो I'm sorry for that, ठीक है, लेकिन अपना ego पीच मुलाने ऐसे कि वो मुस्से बात भी करता, तो मैं भी उससे बात नहीं करूँगी, ऐसा कुछ नहीं होता, एक बात दो बात try to करना ही चाहिए न यार, ऐसे थोड़े हो जाता है कि एक relationship बनाया और उसको, हाँ वो मुस्से बा करता है relationship, तो इतने easily कोई भी रिस्ता तूटता नहीं है या, या आप किसी भी रिस्ते को अगर इतना easily लेके चल रहे हो, और वो एक phone call नहीं करने से, दो दिन बात नहीं करने से, अगर वो तूट जा रहा है, तो आप कौन सा प्यार कर रहे थे, घंटा प्यार कर रहे थे, अपना बैस दीजिए ताकि कभी ये ना लगे कि मैंने तो पूछा ही नहीं उससे कि ऐसा क्या हो गया था कि हम लोग अलग हो गए, उससे पूछिए क्या रीजन है, कोई प्रॉब्लम है तो हम तोनों मिल के solve कर लेंगे यार, बताओ तो कि क्या बात हुई है, क्यों तो बहर ज़रूरी है, आप अगर उसको सच्चा प्यार करते थे या फिर आप सच्च में चाहती हो कि वो आपके पास रहे, एक बात उससे बात जरूर करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, उससे बैट के एक बात जरूर करना है, ठीक है, थांक्यू, मेरी वीडियो देखने के लि